Sahitya Sarita में मैं डॉक्टर बबीता जायसवाल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ Jaishankar Prasad की प्रसिद्ध kavita Ashok Ki Chinta। यह मेरी पसंदीदा कविताओं में से एक है और यह पाठ्यक्रम का हिस्सा भी रही है। इस कविता का पाठ करने से पहले मैं आपको इसके विषय में कुछ बताना चाहूँगी, जिससे कि मेरी छात्राओं के लिए भी यह उपयोगी सिद्ध हो सके। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के आधार पर लिखी गई ये कविता आख्यान परक ये कविता है। ये कलिंग के उस विभत्स और विनाशकारी और लोमहर्षक युद्ध की याद कराती है, जिसमें अनगिनत योद्धा वीरगति को प्राप्त हो गए थे, असंख्य व्यक्ति आहत हुए थे और बंदी बना लिए गए थे, और बाकी जो बचे थे उन सबको अकाल ने अपना ग्रास बना लिया था। कलिंग की विजय के बाद युद्ध स्थल से आते हुए क्रंदन की आवाज, चीत्कारों की आवाज, करहा को सुनकर राजा अशोक तीव्र मनस्ताप से भर उठता है। वह स्वयं को इस पैशाचिक नरसंहार का उत्तरदायी मानकर प्रताड़ित करता है और जीवन भर के लिए शस्त्रों का परित्याग ही नहीं कर देता, बल्कि उपगुप्त द्वारा दीक्षित होकर बौद्ध धर्म में सम्मिलित हो जाता है। अशोक जीवन की क्षणभंगुरता को देखकर संतप्त होता है। मनुष्य तृष्णा के वशीभूत होकर, इच्छाओं के वशीभूत होकर, अहम में चूर, निर्दय होकर क्रूर आचरण करते समय यह भूल जाता है कि बर्बरता द्वारा प्राप्त अधिकार कभी भी स्थायी सुख नहीं दे सकते। मनुष्य के हृदय पर तो प्रेम से ही विजय पाई जा सकती है। संसार एक रंगमंच है जिस पर से मनुष्य पात्र की भांति अपनी अपनी भूमिका अदा करने के लिए आता है और उसके पश्चात चला जाता है, अर्थात मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। किसी का भी वैभव और राग रंग स्थायी नहीं होता, क्योंकि जीवन क्षणभंगुर है। राजा का राजत्व कब समाप्त हो जाएगा और वर की जयमाला कब सूख जाएगी, यह नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जीवन परिवर्तनशील है। मदिरालय और उत्सवशाला की चहल पहल भी एक निश्चित समय तक ही रहती है। मधुबाला का नृत्य, संगीत और मदिरा के प्यालों की खनक बंद होने पर सब जगह सूनापन छा जाता है। प्रकृति भी काल से मुक्त नहीं है, प्रकृति में भी परिवर्तन आता है। राग रंजित उषा का सौंदर्य संध्या तक समाप्त हो जाता है। प्रकाश में दिवस रात्रि में बदल जाता है और पक्षियों का कलरव भी समाप्त हो जाता है। पुष्प का जीवन भी मात्र एक दिन का होता है। जीवन में सुख आकाश में कौंध जाने वाली बिजली के समान बहुत ही कम समय के लिए आता है।
सुख की जो अवधि है वो बहुत कम होती है। जितनी देर के लिए हम बिजली कड़कता हुआ देखते हैं, उतने ही समय के लिए मान लीजिए कि हमारे जीवन में सुख आता है। तथापि मनुष्य इसी मृग मरीचिका में भटकता रहता है कि अब सुख आएगा और अब सुख आएगा। दुख की आधिक्य ने इतनी अधिकता है दुख की कि सारी सृष्टि को उसने शिथिल कर दिया है। छोटे बड़े जड़ चेतन सभी दुखी हैं। जीवन का निर्वाह तपती बालू पर चलने के समान कष्टदायी है। अतः अशोक संकल्प करता है कि वे पीड़ित वसुधा, धरती के सभी पीड़ित लोगों पर घाव पर लगाने वाले मरहम की भांति उन्हें शीतलता पहुंचाएगा और दुखियों के कष्ट को यथासंभव हरने की कोशिश करेगा। कवि ने अशोक के विचारों को के माध्यम से दीन दुखियों के प्रति संवेदना व्यक्त की है। विश्व प्रेम की यह भावना उन पर पड़े बौद्ध दर्शन के प्रेम, मैत्री, दुखवाद, करुणा आदि का प्रभाव दिखाई देता है। एक ऐतिहासिक घटना के माध्यम से कवि ने पर दुख कातरता और विध्वंसक युद्धों के परिणाम क्या होते हैं, प्रेम और सौहार्द से प्राप्त होने वाली वास्तविक विजय आदि के महत्व को इस कविता में रेखांकित करने की कोशिश की है। तो आइए इस कविता का पाठ करते हैं और इस बेहतरीन कविता को एक बार फिर से याद करते हैं। जलता है यह जीवन पतंग, जीवन कितना अति लघु क्षण, ये शलभ पुंज से कण कण, तृष्णा व अनल शिखा बन दिखलाती रक्तिम यौवन, जलने की क्यों ना उठे उमंग। है ऊँचा आज मगध शिर, पदतल में विजित पड़ा गिर, दूरागत क्रंदन ध्वनि फिर क्यों गूंज रही है अस्थिर, कर विजयी का अभिमान भंग। इन प्यासी तलवारों से, इनकी पैनी धारों से, निर्दयता की मारों से, उन हिंसक हुंकारों से नतमस्तक आज हुआ कलिंग। यह सुख कैसा शासन का, शासन रे मानव मन का, गिरिभार बना सा तिनका, यह घटा टोप दो दिन का, फिर रवि शशि किरणों का प्रसंग। यह महादंभ का दानव, पीकर अनंग का आसव कर चुका महाभीषण रव, सुख दे प्राणी को मानव, तज विजय पराजय का कुढंग। संकेत कौन दिखलाती, मुकुटों को सहज गिराती, जयमाला सुखी जाती, नश्वरता गीत सुनाती, तब नहीं थिरकते हैं तुरंग। वैभव की यह मधुशाला, जग पागल होने वाला, अब गिरा उठा मतवाला, प्याले में फिर भी हाला, ये क्षणिक चल रहा राग रंग। काली काली अलकों में, आलस मद नत पलकों में, मणि मुक्ता की झलकों में, सुख की प्यासी ललकों में, देखा क्षण भंगुर है तरंग।
फिर निर्जन उत्सवशाला, नीरव नुपुर शलथ माला, सो जाती है मधुबाला, सूखा लुढ़का है प्याला, बजती वीणा न वहां मृदंग। इस नील विषाद गगन में, सुख चपला सा दुख घन में, चिर विरह नवीन मिलन में, इस मरु मरीचिका वन में, उलझा है चंचल मन कुरंग। आंसू कण कण ले छल छल, सरिता भर रही दृगंचल, सब अपने में है चंचल, छूटे जाते सोने पल, खाली न काल का है निशंग। वेदना विकल यह चेतन, जड़ का पीड़ा से नर्तन, लय सीमा में यह कंपन, अभिनय में है परिवर्तन, चल रहा यही कब से कुढंग। करुणा गाथा गाती है, यह वायु बही जाती है, उषा उदास आती है, मुख पीला ले जाती है, बन मधु पिंगल संध्या सुरंग। आलोक किरण है आती, रेशमी डोर खिंच जाती, दृग पुतली कुछ नच पाती, फिर तम पट में छिप जाती, कलरव कर सो जाते विहंग। जब पल भर का है मिलना, फिर चिर वियोग में झिलना, एक ही प्रात है खिलना, फिर सूख धूल में मिलना, तब क्यों चटकीला सुमन रंग। संस्कृति के विक्षत पगरे, वह चलती है डगमग रे, अनुलेप सदृश तू लग रे, मृदु दल बिखेर इस मगरे, कर चुके मधुर मधुपान भृंग। बुनती वसुधा तपते नग, दुखिया है सारा अगजग, कंटक मिलते हैं प्रतिपग, जलती सिकता का यह मग, बह जा बन करुणा के तरंग, जलता है यह जीवन पतंग। तो यह थी Ashok Ki Chinta kavita, जो हमें जीवन से साक्षात्कार कराती है। आशा है आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।